नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम पत्रकारिता के विविध रूपों के अंतर्गत खोजी पत्रकारिता के बारे में अध्ययन करेंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण पत्रकारिता है, इस पर बहुत बार प्रश्न आते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं अपने खोजी पत्रकारिता है क्या। खोजपूर्ण पत्रकारिता का विकास 19वीं सदी के युद्ध काल में आरंभ हुआ, जिसका उद्देश्य युद्ध काल की शीघ्र और सही सूचनाएँ देना था। मतलब जब प्रथम, द्वितीय ये विश्व युद्ध हुए थे, उस समय इस पत्रकारिता का विकास हुआ और युद्ध की सही सूचनाएँ देने के लिए खोजपूर्ण जानकारी पत्रकार प्राप्त करता था और वही जानकारी और वही कार्य धीरे धीरे पत्रकारिता में बदलता गया। लेकिन आज उसका स्वरूप बदल गया है। वास्तव में खोजी पत्रकार ऐसी महत्वपूर्ण सूचनाओं की प्रति में संलग्न रहता है जिन्हें लोग गोपनीय रखना चाहते हैं। यानी खोजी पत्रकारिता का मुख्य उद्देश्य ऐसी सूचनाओं को निकालना जो लोग गुप्त रखना चाहते हैं। मतलब निजी सूचनाएँ नहीं, बल्कि राष्ट्रहित की, समाज हित की, देश हित की जो ऐसी सूचनाएँ होती है जिनमें कुछ घोटाले, कुछ रिश्वतखोरी, भ्रष्टाचार आदि छिपे रहते हैं, उनको ढूंढ करके निकालना खोजी पत्रकारिता का काम है। खोजी पत्रकार का कार्य गोपनीयता की दीवार भेद कर उन तथ्यों को बाहर लाना है जिनके आधार पर एक विशेष स्टोरी तैयार होती है। वो तथ्य खोज कर बाहर लाता है उस घटना के और फिर उस पर एक रिपोर्ट तैयार होती है। अमेरिकन पत्रकार बॉब ग्रीन के अनुसार खोजी पत्रकार में दो गुणों का होना बहुत आवश्यक है। एक, वह उसकी अपनी खोज हो तथा और किसी को वह समाचार न मिला हो, यानी मौलिकता होनी चाहिए उसमें, किसी दूसरे को वह जानकारी नहीं हो, उसकी खुद की खोज हो। और दूसरा, वह ऐसी महत्वपूर्ण हो जिसे कोई छिपाना चाहता हो। ये दो काम खोजी पत्रकार को मुख्य रूप से करने पड़ते हैं। ये तो थी साधारण सी परिभाषा, परिचय। अब हम बात करते हैं खोजी पत्रकारिता की हमारे लिए क्या उपयोगिता है, क्यों पत्रकार खोजी पत्रकार बनता है, क्यों पत्रकारिता में खोजी पत्रकारिता नाम रखा गया है, क्यों प्रश्न उसका महत्वपूर्ण है, हम उसको क्यों पढ़ें। जनमाध्यम और पत्रकारिता के लेखक प्रवीण दीक्षित का कथन है कि जो पत्रकार सार्वजनिक हित और देशभक्ति की भावना से प्रेरित होकर बड़े बड़े राजनीतिज्ञों, उद्योगपतियों, कालाबाजारियों, धर्मात्मा बनकर दुराचार करने वाले कथित मुल्ला मौलवियों, पादरियों, पंडों, महंतों, आर्थिक, सामाजिक और सार्वजनिक सेवा के नाम पर निहित स्वार्थों को पूरा करते हुए भाई भतीजावाद को प्रोत्साहन देने वाले मंत्रियों, लाइसेंस, कोटा, परमिट आदि के नाम पर काली कमाई करने वाले तथा कथित व्यापारियों तथा बेईमान अफसरों के काले कारनामों का साहसपूर्वक रहस्योद्घाटन करते हैं। उनके इस कार्य से बढ़कर किसी स्वतंत्र देश में भला कौन सी देश सेवा हो सकती है। कुल मिलाकर के ये जो पैराग्राफ है, ये पत्रकारिता की पूरी की पूरी उपयोगिता को बताता है। एक पत्रकार का क्या कार्य है ये भी बता देता है और खोज पत्रकारिता में क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं ये भी हमें बताता है कि ऐसे उद्योगपति, बड़े बड़े राजनेता, कालाबाजारी करने वाले, ऐसे धर्मात्मा लोग बनकर बैठे जो जनता को लूट रहे हैं, या ऐसे मंत्री जो लाइसेंस, कोटा, परमिट आदि पर काली कमाई कर रहे हैं, भ्रष्टाचार फैला रहे हैं, उनकी ऐसी बातें जो वो गुप्त रखते हैं। लेकिन खोजी पत्रकार क्या करता है, उनको खोज करके, उनके स्रोत को ढूंढ करके जनता के सामने लाता है। तभी तो बड़े बड़े घोटाले जैसे खान घोटाला, कोयला घोटाला, चारा घोटाला, ऐसे बहुत सारे घोटाले हुए हैं अपने देश में भी, उनका पर्दाफाश खोजी पत्रकारिता के द्वारा ही हुआ है। अब आगे बात करते हैं खोजी पत्रकारिता का लक्ष्य। इसका उद्देश्य किसी की टोपी उछालना, टांग खींचना, कीचड़ उछालना और गाली देना कदापि नहीं है, पर उसे अपना दायित्व और कर्तव्य बोध निरंतर बनाए रखना होता है। क्योंकि जब खोजी पत्रकारिता के माध्यम से खोज करेंगे तो कोई नेता, कोई अफसर, कोई मंत्री, कोई न कोई फंसेगा। तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी टोपी उछाली जा रही है, उस पर कीचड़ उछाला जा रहा है, उसकी बेइज्जती की जा रही है, नहीं, उसके बुरे कर्मों का भंडाफोड़ किया जा रहा है। फिर खोजी पत्रकारिता को अपना दायित्व और कर्तव्य बोध भी बनाए रखना होता है, क्योंकि ये उसकी ज़िम्मेदारी है एक अखबार की, एक समाचार पत्र की, कि हमने पहले पढ़ा था कि लोकतंत्र का ये चौथा स्तंभ कहलाता है, तो ये स्तंभ तभी तक बना रह सकता है जब ऐसी मतलब घटनाओं को जनता के सामने है वो लाए। अब बात करते हैं खोजी समाचार के स्रोत कौन-कौन से होते हैं, यानी खोजी पत्रकार है वो कहाँ-कहाँ से अपनी सामग्री जुटा सकता है समाचारों की। तो सबसे पहला है खुफिया स्रोत, जासूसी करके इधर उधर छिप करके सूचनाओं की जानकारी वो ले सकता है। दूसरा है अनुभव, ज्ञान एवं योग्यता से सूचना की तह तक पहुंचना। उसके पास अनुभव हो, खुद के पास ज्ञान हो कि यहाँ पर मुझे ऐसी जानकारी, ऐसी सूचनाएँ मिल सकती हैं। और तीसरी सबसे महत्वपूर्ण बात है श्रेष्ठ जनसंपर्क, क्योंकि उसका जनसंपर्क अच्छा होना चाहिए। जनता के बीच में ही मंत्री, नेता, अफसर वगैरह जाते हैं, सारी योजनाएँ जनता के बीच ही चलती है, इसलिए उसको जनसंपर्क बनाए रखना चाहिए जहाँ से उसे सामग्री है वो पत्रकारिता की मिल सकती है।
नंबर चार पर है स्रोत के प्रति विश्वसनीयता, यानी आँख मूंद कर विश्वास नहीं करना। कोई स्रोत उसको मिला है तो उसके प्रति विश्वसनीयता होनी चाहिए, उसको जांचना चाहिए कि किसी का नाम आ रहा है, किसी के बारे में ये बात कह रहा हूँ तो कहीं वो गलत तो नहीं कह रहा। और अंतिम है स्रोत की गोपनीयता। यदि उसे कोई ऐसा स्रोत मिल जाता है, यदि कोई उसे ऐसी जानकारी मिल जाती है तो उसे गुप्त रखनी ज़रूरी होती है, क्योंकि अगर सबके सामने वो प्रचारित प्रसारित हो जाती है पूरी छानबीन के बिना तो उसकी पत्रकारिता के लिए वो अच्छा स्रोत नहीं बन सकती। तो इसलिए उसे गोपनीय रखना आवश्यक है। फिर अच्छे तरीके से समाचार लेखन करके समाचार पत्रों के माध्यम से उसे जनता के समक्ष है वो पहुँचाया जा सकता है। जैसे स्टिंग ऑपरेशन होते हैं, वो सारी चीज़ें धीरे धीरे जनता के सामने लाई जाती हैं। अब बात करते हैं खोजी पत्रकार के अनिवार्य गुण कौन कौन से होने चाहिए कि एक कुशल पत्रकार, खोजी पत्रकार कैसे बन सकता है। पहला गुण है उसके शिकारी की भांति चौकन्ना रहना। आँख, नाक, कान सभी इंद्रियाँ खुली रखनी होगी उसको। चारों तरफ से उसे नजर रखनी है एक शिकारी की तरह कि कहीं से भी समाज में कोई भी खोजी पत्रकारिता का स्रोत उसको मिल सकता है। दूसरा है समाचार की टोह लेने की अद्भुत क्षमता। टोह का मतलब खोजना, उसमें ऐसी काबिलियत होनी चाहिए कि वो समाचार को खोज निकाले, स्रोत को खोज निकाले। तीसरी है समाचारों की अधिकाधिक भूख, उसके अंदर भूख होनी चाहिए जागृत कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे समाचार ढूंढ के लाऊं, लोगों का भंडाफोड़ करूं, देश को बचाऊं, समाज का भला करूं, तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा भूख होनी चाहिए। चौथा गुण है बार बार मना करने के बाद भी समाचार के स्रोत के पीछे पड़ना, क्योंकि कई बार क्या होता है कि समाज में या देश में कई लोगों को जानकारी होती है लेकिन वो बताना नहीं चाहते हैं। लेकिन पत्रकार में ये गुण होना चाहिए, योग्यता होनी चाहिए कि एक बार मना कर दिया तो फिर उसके पीछे लगे, आखिर में वो उसे स्रोत का पता लेकर ही छोड़े। जासूसी मस्तिष्क और वकील की पैरवी की क्षमता होनी चाहिए उसमें, तर्क वितर्क करने की क्षमता होनी चाहिए वकील की तरह उसमें, दिमाग उसका जासूस की तरह एक्टिव होना चाहिए। छठा है लेखन कौशल अच्छा और भाषा शैली, क्योंकि जब उसे कोई ऐसी खोजी पत्रकारिता, ऐसी मतलब कोई ऐसा घूस घोटाला कांड का पता चलता है तो उसको अच्छी भाषा में लिख करके लेखन शैली के द्वारा ही वो जनता के समक्ष पहुँचा सकता है। सातवां गुण है समाचार लिखने से पूर्व सभी कानूनी स्थितियों पर विचार करना। ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि किसी के प्रति किसी के ऊपर आरोप लगाया जा रहा है, किसी का नाम आ रहा है, तो सामने वाला भी उस पर कोई मुकदमा या कानूनी कार्रवाई कर सकता है। तो उसको इस रूप में भी तैयार रहना चाहिए पत्रकार को कि भाई इसके बारे में यदि ये कह रहा हूँ तो मेरे ऊपर क्या-क्या कार्रवाई हो सकती है, तो उसे कानूनी स्थितियों पर विचार कर लेना चाहिए।
आठवां है धैर्यवान, धैर्य रखना जरूरी है, ये तो सब जगह ही सबसे बड़ा गुण है। नौवां है आवश्यकता पड़ने पर विश्वसनीयता पर आँच आते ही समाचार का खंडन और प्रकाशन के लिए तत्पर। जैसे उसको आवश्यकता पड़े कि समाचार विश्वसनीय नहीं है तो उसका खंडन करने के लिए तत्पर रहे, या फिर जैसे उसे आवश्यकता पड़े कि अब तो ये खबर बहुत जल्दी जनता के बीच में आनी चाहिए तो उसके प्रकाशन के लिए वो तत्पर रहना चाहिए। और नंबर दस है अभिलेखों और दस्तावेजों तक पहुँचने के बाद ही समाचार लेखन करना चाहिए, यानी बिल्कुल पूर्णतया आश्वस्त हो जाए, विश्वसनीय हो जाए कि ये समाचार बिल्कुल सही है, सारे दस्तावेजों की जांच कर ली है, जो रिपोर्ट उसने बनाई है वो सही है, तभी उसे समाचार लेखन करना चाहिए, अन्यथा वह खुद उसमें उलझ सकता है। तो इस प्रकार से हमने आज एक बहुत बड़ी महत्वपूर्ण पत्रकारिता का रूप खोजी पत्रकारिता उसके बारे में अध्ययन किया। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।